नमस्ते मित्रों, देखिए साल 2021 शुरू भी हो गया, इसी के साथ साथ मकर संक्रांति भी हो गई। आप सभी को मेरी तरफ से मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और इसी के साथ साथ मित्रों, the India state of forest report जो कि हर दो सालों में आता है वो आ भी गया। मित्रों ये रिपोर्ट हमें यूपीएससी प्रीलिम्स में और यूपीएससी मेंस में बहुत आ, काम करेगा। इसमें से क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत ज्यादा है। अगर प्रीलिम में क्वेश्चन ना भी बना तो मेंस के लिए आपके पास एक ऑथेंटिक डेटा हो जाएगा एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से और जीएस वन के पर्सपेक्टिव के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि उसी में भी क्वेश्चन बन रहे हैं अभी फिलहाल तो। तो इस ये जो रिपोर्ट है India state of forest report, तो इसमें वनों की स्थिति को दर्शाया जाता है और क्या क्राइटेरिया होते हैं, क्या नए फीचर्स इस साल ऐड किए गए, ये भी हम इसमें देखेंगे इस वीडियो में। What is ISFR? It is assessment of India's forest and tree cover published in every two year. हर दो सालों में भारत में वनों की क्या स्थिति है, the condition of Indian India's forest, ये इसमें पब्लिश किया जाता है। हर दो साल में ये आता है। इसका पब्लिशर है मित्रों ministry of environment forest and climate change. आप कमेंट में बता दीजिए कि इसका मिनिस्टर कौन है, ministry of environment and forest and climate change का। India is the one of the few countries who gathered comprehensive and robust data through remote sensing. मतलब भारत दुनिया में एक ऐसा देश है जो रिमोट सेंसिंग के जरिए अपना ये डेटा कलेक्ट करता है। ये एक नोटिस करने जैसा पॉइंट है मित्रों, क्योंकि रिमोट सेंसिंग वनों की स्थिति को मापने में भी काम करता है। की फाइंडिंग्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन के रिपोर्ट्स में क्या है वो हम देखेंगे। ISFR twenty one has found continuous to increase in forest and tree cover, मतलब जो वन क्षेत्र है उसमें बढ़ोतरी इस साल दिखाई गई है। The India's forest cover is now seven lakh thirty thousand seven eighty nine square kilometre which is twenty one point seventy one percent of country. मतलब भारत का कुल जो वन क्षेत्र है सात लाख तेरह हजार, वो भारत के कुल भूमि के हिसाब से twenty one point seventy one percent है। बहुत ही बड़ा क्षेत्र है मित्रों। और इस साल उसमें ट्री कवर में सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर का बढ़ोतरी हुई है। The state Telangana, Andhra Pradesh and Odisha have showed highest increase in tree cover. मतलब ये जो तीन स्टेट है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, ज्यादातर बढ़ोतरी इसमें दिख, दिखाई गई है इस साल के report. Five state in the north east Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland have shown loss in their forest area. मतलब जो वनों के राज, जो जंगलों के राज ज्यादा से ज्यादा हम देखते हैं north east, north eastern state Arunachal Pradesh, इसमें जंगलों का लॉस इस रिपोर्ट में हमें दिखता है।
मैनग्रोव्स मतलब खारवन have shown increase of 17 square kilometre and now total area of mangrove is 4992, मतलब लगभग 5000 के, अ, किलोमीटर के पास इसका अभी एरिया हो चुका है। 17 किलोमीटर की बढ़ोतरी भी हुई है। मित्रों 2019 में शायद मैनग्रोव्स के ऊपर जीएस वन में क्वेश्चन आया था। अभी एनवायरमेंट पर्सपेक्टिव से वो जीएस वन के ज्योग्राफी सेक्शन में पूछने लगे हैं, तो आप बता सकते हैं कि ये रिपोर्ट कितना हमारे लिए मायने रखता है। The total carbon stock in country, uh, country's forest is estimated 7,204 tons and increase of 79.4 tons, 79.4% since 2019। मतलब इतनी कार्बन स्टॉक में बड़ा, बढ़ोतरी हुई है, ऐसा एस्टिमेटेड है, मतलब अंदाजा ऐसा लगाया जा रहा है। Bamboo forest have grown from 13,000 to 13,882 million culms in 2019 to 53,336 million culms in 2021. Bamboos का भी ये एरिया जो हम देख सकते हैं 13,000 से लेके अभी 53 मिलियन कम्स तक ये बढ़ा है। बाम्बूज के ऊपर भी 2020 में क्वेश्चन आया था। अदर फैक्ट्स मतलब और क्या-क्या इसमें बताया गया है। ISFR 2021 is showing increase in forest cover but the trend is not uniform in all kind of forest. मित्रों जंगल सिर्फ जंगल नहीं होते। आईएसएफआर रिपोर्ट की दृष्टि से उन्होंने भी जंगलों की तीन तरीके से कैटेगरी की है। कैनोपी डेंसिटी फॉरेस्ट जो कि 70% से ज्यादा है, फिर उसके बाद में moderately dense forest 40 to 70%, open forest 10 to 40% are surveyed. मतलब ये तीन तरीके के फॉरेस्ट वो क्राइटेरिया इन तीन तरीके के जंगलों का रखते हैं और उनके हिसाब से उनको सर्वे करते हैं। तो मतलब इस साल के रिपोर्ट में बढ़ोतरी तो दिखाई गई है, लेकिन सभी जंगलों में बढ़ोतरी उतनी नहीं हुई है। मतलब कई जगह पे ये बढ़ा है, कई जगह पे ये घटा भी है। The northeastern state account for 7.98% of geographical area but 23.7% of total forest cover. मतलब 7.98% ये तो भारत का कुल भूभाग का वो हिस्सा है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट, और 23.75 बहुत ही बड़ा आंकड़ा है मित्रों, ये ये जंगलों का हिस्सा है। The forest cover in the region has shown an overall decline of 1020 square kilometer in this forest area. मतलब लगभग 1020 स्क्वायर किलोमीटर एरिया घटा है north east, north eastern state में से, पूर्व के जो राज्य है हमारे। The report has attributed the decline in the north east, uh, northeast state to spate of natural calamities, agriculture, uh, particularly landslide and heavy rain in the region, as well as anthropogenic causes such as shifting agriculture, pressure of developmental activities. मतलब ये कुछ कारण इसमें बताए बताए जा रहे हैं कि जैसे नेचुरल कैलामिटीज, भूस्खलन, लैंडस्लाइड, फिर उसके बाद में आ, कुछ हेवी रेन और एंथ्रोपोजेनिक कॉजेज जो जो विकसनशील कार्यों कार्यों की वजह से यहाँ पे ये जंगल कम होते जा रहे हैं, ऐसा इसमें रीजन बताया गया है। In 2020, 2019 1.1 lakh forest fire hotspot were detected which increased to 3.4 lakh in 2021। मतलब लगभग एक लाख के आसपास फॉरेस्ट फायर हॉटस्पॉट डिटेक्ट किए जाते थे, जो कि 2021 में 3.4 लाख हो चुके हैं। बहुत ही बड़ा आंकड़ा है मित्रों ये। Highest number of fires detected in Odisha, Madhya Pradesh and Chhattisgarh. मतलब जो मध्य भारत के जो राज्य है ये तीन, ओडिशा, मध्य प्रदेश, इसमें ज्यादा से ज्यादा फायर हॉटस्पॉट डिटेक्ट किए गए हैं। एक नया फीचर इस साल इसमें ऐड किया गया है कि ISFR 2021 first time asserted forest cover in the tiger reserves, tiger corridors and Gir forest. मतलब टाइगर रिजर्व्स है, टाइगर कॉरिडोर्स है और गिर फॉरेस्ट जो कि गुजरात में है, वहां पे भी इस साल असेसमेंट किया गया है। Forest cover has increase in 20 tiger reserve in 10 years and decline in 32। मतलब 20 फॉरेस्ट, फॉरेस्ट कवर में तो इसमें टाइगर रिजर्व में तो बढ़ोतरी हुई है, लेकिन 32 में उतनी ही ज्यादा डिक्लाइन भी हुई है। धन्यवाद मित्रों, ज्यादा से ज्यादा जानकारी आपके पास पहुंचाने का CT Academy प्रयास करेंगी। आप भी हमसे जुड़े रहिए, ऐसा ही हम डेटा आपके पास लेके आएंगे। धन्यवाद।